हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका दोस्त जितेश वाधवानी और दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे कि MBA में के लिए जो भी एंट्रेंस एग्जाम्स रहते हैं, ठीक है ना, सारे के सारे exams CAT, XAT, NMAT, SNAP, MAT, CMAT, इस टाइप के जो भी एग्जाम्स रहते हैं उन सब के बारे में आज हम बात करेंगे, ठीक है, कि उन एग्जाम्स के थ्रू कौन-कौन से कॉलेज मिलते हैं, उनका स्ट्रक्चर क्या रहता है, वो एग्जाम कब होते हैं, ठीक है। तो चलिए यार इसके बारे में जानते हैं और बिना कुछ टाइम के इसके भी चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों इस लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को जल्दी से दबा दीजिए और इस घंटी को भी बजा दीजिए ताकि आप तक मेरे लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए।
तो दोस्तों सबसे पहले अपन ने कैट एग्जाम के बारे में जानते हैं, जो कि MBA का बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम माना जाता है, ठीक है। अगर आप MBA कर रहे हैं तो हर कोई इंसान कैट देना चाहता है, ठीक है, क्योंकि कैट के थ्रू क्या मिलते हैं, आई आई एम्स, कैट के थ्रू मिलते हैं आई आई एम्स, ठीक है। तो चलो अपन कैट के बारे में बात कर लेते हैं। अब देखो ये है कैट की कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स, ठीक है। कैट का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा पाँच, पाँच तारीख को, पाँच अगस्त को, ठीक है, मतलब अभी पाँच तारीख को हो चुका है और उसके बाद सोलह सितंबर को रजिस्ट्रेशन खत्म हो जाएगा। इस बीच में आपको रजिस्टर कर लेना है, ठीक है, कैट पर इस बीच में आपको रजिस्टर कर लेना है कैट के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद तुम्हारा जो एडमिट कार्ड है वो आ जाएगा अट्ठाईस अक्टूबर को, अट्ठाईस अक्टूबर को तुम्हारा एडमिट कार्ड आ जाएगा और ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर को एग्जाम डे है, ठीक है। ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर को जो रहने वाला है तुम्हारा एग्जाम रहने वाला है कैट का, तो इस डेट को तुम अपने उसमें कैलेंडर में मार्क कर लो, इस दिन तुम्हें कैट का एग्जाम देना है, ठीक है। चलो ये तो अपन ने बात कर ली इसके एग्जाम डेट्स के बारे में, ठीक है। अब बात करते हैं भाई कौन कौन से आई आई एम्स होते हैं, है ना, आई आई एम्स कौन कौन से हैं जिसके लिए हर कोई तैयारी कर रहा होता है। तो देखो ये रहते हैं तुम्हारे आई I am, I I am Ahmedabad, ये जो होंगे वो तुम्हारे टॉप के आई आई एम्स माने जाते हैं, I I am Ahmedabad, I I am Calcutta, I I am Bangalore, ठीक है। इसका वो भी चलता है ए बी सी, है ना, इसका शॉर्ट फॉर्म चलता है A B C, A for Ahmedabad, B for Bangalore, C for Calcutta, ठीक है। ये हमेशा माने जाते हैं तुम्हारे टॉप थ्री के आई आई एम्स, ठीक है, टॉप थ्री के आई आई एम्स होते हैं ये, है ना। इनकी स्टेट है गुजरात, वेस्ट बंगाल, कर्नाटका, इस ईयर में ये स्टेब्लिश हुए थे, ठीक है। इस तरीके से अगर तुम बात करोगे तो बहुत सारे आई आई एम्स है ना, तुम इनकी गिनती करोगे अगर I I am Lucknow, I I am Indore, ऐसे करते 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 सारे के सारे तुम्हारे ट्वेंटी आई आई एम्स हो जाते हैं, ठीक है, ट्वेंटी आई आई एम्स हो जाते हैं। कैट का एग्जाम देते हो तो तुम्हें इन आई आई एम्स में एंट्री मिल जाती है, ठीक है। I I am Sambalpur, I I am Sirmaur, कई सारे आई आई एम्स है, ठीक है, I I am Jammu, I I am Visakhapatnam, ये सारे के सारे आई आई एम्स तुम्हारे हो जाते हैं, ठीक है। चलो यार अब अपन बात कर लेते हैं कैट के एग्जाम पैटर्न की, कि ये जो कैट एग्जाम रहता है इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहता है, इसमें पूछा क्या जाता है, ठीक है। तो देखो ये रहता है तुम्हारा कैट का एग्जाम पैटर्न, है ना। ये ट्वेंटी नाइनटीन का था तो ट्वेंटी ट्वेंटी में भी तुम मान सकते हो कि कुछ इसी टाइप का ही आने वाला है, ठीक है, चेंज नहीं हुआ है अभी ये, है ना। तो देखो तीन सेक्शन रहेंगे तुम्हारे। सबसे पहला सेक्शन रहता है वी ए आर सी का, ठीक है। ये सेक्शन रहेगा तुम्हारे एक घंटे का, इसमें तुम्हारे थर्टी फोर क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से टेन वर्बल के रहेंगे और ट्वेंटी फोर जो रहेंगे आरसी के रहेंगे, मतलब रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन। तो मैं पैराग्राफ दिया रहेगा और उस पर बेस्ड तुम्हें कुछ क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। उसके बाद जो तुम्हारा सेकंड सेक्शन रहता है वो रहता है डी I L R, मतलब डेटा इंटरप्रिटेशन और लॉजिकल रीजनिंग, ठीक है। उसमें भी तुम्हारे उसमें थर्टी टू क्वेश्चन हो जाते हैं, इससे दो क्वेश्चन कम हो जाते हैं, जिसमें से चौबीस क्वेश्चन डी आई के रहते हैं और दो क्वेश्चन तुम्हारे 24 तुम्हारे एलआर के रहते हैं और दो क्वेश्चन तुम्हारे डीआई के रहते हैं, ठीक है। फिर जो थर्ड सेक्शन रहता है, है ना, वो रहता है तुम्हारा, ये भी एक घंटे का है और ये भी एक घंटे का है, ठीक है। तो इसमें पहला जब एक घंटा तुम्हारा खत्म होगा तो ऑटोमेटिकली तुम्हारा दूसरा सेक्शन आ जाएगा, फिर जब वो खत्म होगा तो ऑटोमेटिकली तीसरा आ जाएगा, इस तरीके से रहता है, ठीक है। तो तीसरा क्वेश्चन कौन रहता है, उसमें थर्टी फोर क्वेश्चन आते हैं, है ना। तो तुम्हारे वीए में थर्टी फोर हो गए, इसमें थर्टी टू और इसमें थर्टी फोर। तो जब तुम इन तीनों को टोटल करते हो तो वो तुम्हारा हंड्रेड आ जाता है। तो इस तरीके से तुम्हारे इन टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस आ जाते हैं कैट के एग्जाम में, ठीक है। अब अगर तुम इनको और फर्दर कैटेगराइज करना चाहो, है ना, और फर्दर अगर तुम इनको कैटेगराइज करना चाहो कि इसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस कितने रहने वाले हैं, ठीक है, एमसीक्यू कितने रहेंगे, और टीटा, टीटा मतलब टाइप इन द आंसर, ठीक है, उसमें आपको आंसर को जो है वो टाइप करना पड़ता है, उसमें आपके ऑप्शंस नहीं दे रखे रहते हैं, टीटा टाइप के क्वेश्चन में ऑप्शंस नहीं दे रखे रहते हैं, ठीक है। तो देखो पहले सेक्शन में जो तुम्हारे थर्टी फोर क्वेश्चन है उसमें से सत्ताईस ये होंगे और सात ये होंगे, इसी तरीके से दूसरे में चौबीस ये होंगे और आठ तुम्हारे टाइप इन द टेक्स्ट होंगे, और तीसरे में तेईस तुम्हारे एमसीक्यू टाइप के होंगे और ग्यारह तुम्हारे टीटा टाइप के हो जाएंगे, ठीक है। तो ये तुम्हारा फर्दर बाइफर्केशन हो जाता है, ठीक है। चलो ये तो अपन ने बात कर ली कैट एग्जाम की, अब अपन आगे चलते हैं दोस्तों। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे एग्जाम की, ठीक है, जो कि रहता है तुम्हारा जेट एग्जाम, है ना। तो जेट एग्जाम के बारे में तुम देख सकते हो, ये उसकी वेबसाइट अपन ने खोल ली है, ठीक है। ये ये कॉलेजेस रहते हैं, X L R I, X I S S, X I M E, ठीक है, X I S S Ranchi, X I M E Bhubaneswar. तो ये सारे के सारे कॉलेजेस इसके बारे में तुम पढ़ सकते हो, है ना, लीबा, ये सारे के सारे तुम्हें एक्स आई एस एस से मिलते हैं, ठीक है। अब अपन बात कर लेते हैं कि जेट का एग्जाम पैटर्न क्या रहता है, ठीक है। तो देखो इसमें चार सेक्शन आते हैं तुम्हारे, जिसमें quantitative, data interpretation, verbal, logical reasoning, decision making और जीके। तो इसमें तुम देख पा रहे हो कि डिसीजन मेकिंग और जीके ये दो जो सेक्शंस रहते हैं तुम्हारे न्यू ऐड हो गए हैं, है ना। अच्छा, सौ क्वेश्चन आते हैं इसमें, ये तुम देख सकते हो कि वर्बल के छब्बीस क्वेश्चन रहते हैं, डिसीजन के इक्कीस रहते हैं, क्वांटिटेटिव के अट्ठाईस रहते हैं और जनरल नॉलेज के पच्चीस रहते हैं, ठीक है। तो ये तुम्हारा पूरा का पूरा रहता है जेट एग्जाम का पैटर्न। चलो अब अपन बात कर लेते हैं बहुत ही कॉमन एग्जाम के बारे में जो बहुत सारे कॉलेजेस एक्सेप्ट करता है, जिसका रहता है एग्जाम का नाम MAT, M A T, management aptitude test, ठीक है। तो देखो यार ये बहुत आसान एग्जाम रहता है, ठीक है। इसमें मेरे ninety nine point nine plus percentile बने, तो तुम समझ सकते हो कि ये कितना आसान रहता होगा, है ना। तो देखो यहाँ पे उसकी अपन ने वेबसाइट खोल ली है, ठीक है। सिक्स हंड्रेड प्लस, जैसे मैंने तुम्हें बताया बीस स्कूल्स होते हैं जो मैट स्कोर यूज करते हैं, ठीक है। फिफ्टी प्लस सिटीज में किया जाता है और साल में चार बार होता है, ठीक है। और तीन मोड्स में लिखा जाता है, रिटर्न एग्जाम और ऑनलाइन, और एक और मोड रहता है जिसमें तुम इसे दे सकते हो, ठीक है। तो देखो अब अपन बात कर लेते हैं कि मैट एग्जाम का पैटर्न क्या रहता है, है ना। इसमें तुम्हें पांच सेक्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें तुम्हारा mathematical reasoning, critical reasoning, language comprehension, data interpretation और इंडियन एंड ग्लोबल एनवायरनमेंट, ठीक है। ये पांचों के पांचों सेक्शन तुम यहाँ पे देख सकते हो। हर सेक्शन तुम्हारा चालीस क्वेश्चंस कंटेन करता है और जो मिलाकर टोटल दो सौ क्वेश्चंस हो जाते हैं, ठीक है। और तुम्हें वन फिफ्टी मिनट का टाइम लिमिट मिलता है, है ना।
और इसमें 200 क्वेश्चंस आते हैं। तुम्हारे मार्किंग स्कीम रहती है प्लस वन और माइनस वन फोर्थ, मतलब माइनस जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक। तो इस तरीके से तुम मैट एग्जाम को भी अपना दे सकते हो। चलो अब अपन बात कर लेते हैं SNAP एग्जाम के बारे में, जो कि रहता है सिम्बायोसिस का एग्जाम, ठीक है, जो कि पुणे में लोकेटेड है, है ना, मेनली पुणे में इनकी यूनिवर्सिटी लोकेटेड है, ठीक है, सिम्बायोसिस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी SIU। अच्छा, तो तुम देख सकते हो अपन सिम्बायोसिस के उस पर आ चुके हैं वेब पेज पर, सिम्बायोसिस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी, ठीक है। अब इसके एग्जाम की बात करें तो पहले बात कर लेते हैं इसमें कितने कॉलेजेस इंक्लूडेड हैं। इसमें इंक्लूडेड हैं 16 कॉलेजेस, 16 इंस्टीट्यूट से मिलकर के ये सिम्बायोसिस बनता है, ठीक है। तुम यहाँ पे फोटो देख पा रहे हो। अब देखो अपन बात कर लेते हैं कि ये कौन कौन से हैं। इसमें तुम्हारा S I B M Pune, S I, S I C S C R, S I M C, S I I B, इस तरीके से तुम देखते जाओगे, S I M S, S C I T, S C M H R D, इस तरीके से एस आई ओ एम, ठीक है, ऑपरेशंस मैनेजमेंट का ये कॉलेज है। तो इस तरीके से तुम्हारे पास बहुत सारे कॉलेजेस आ जाते हैं जो कि होते हैं 16, ठीक है। अब अपन बात कर लेते हैं कि इसका पेपर कैसा रहता है, क्या आता है उस पेपर में। तो देखो यार, SNAP के एग्जाम में तुम्हें 3 सेक्शन देखने को मिल जाएंगे, जिसमें तुम्हारा सबसे पहला रहेगा जनरल इंग्लिश, दूसरा रहेगा एनालिटिकल एंड लॉजिकल रीजनिंग, और तीसरा रहने वाला quantitative data interpretation and data sufficiency, ठीक है। तुम्हें जो क्वेश्चंस नजर आएंगे 34, 36, 36, यहाँ पे तुम देख सकते हो कि करेक्ट आंसर के कितने मार्क्स हैं, रॉन्ग आंसर के कितने कट होते हैं, इस तरीके से टोटल रहता है तुम्हारा। तो 110 क्वेश्चन और 150 मार्क का तुम्हारा ये एग्जाम रहता है, ठीक है, जिसके थ्रू तुम सिम्बायोसिस के कॉलेजेस 16 कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हो। चलो अब अपन बात कर लेते हैं एक और एग्जाम के बारे में, जो कि रहता है नारसी मुंजी का एनमैट एग्जाम। तो नारसी मुंजी का जो कॉलेज है वो एनमैट एग्जाम कंडक्ट करवाता है, ठीक है। अब उस कॉलेज, इस एग्जाम के थ्रू तुम इन कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हो। सबसे पहला तो तुम्हारा NMIMS हो गया, ठीक है, इसके भी 2-3 ब्रांचेस रहती हैं। उसके अलावा S D A Bocconi, I B S, J P G I M R, S P M, ठीक है, बहुत सारे कॉलेजेस हैं ना, बहुत सारे कॉलेजेस हैं, तुम यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। मैं क्या करूँगा, तो मैं इन सारे एग्जाम की जो मेन वेबसाइट की लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तुम वहाँ पर जा करके उनके बारे में और स्टडी कर सकते हो, ठीक है, अगर तुम इस एग्जाम के लिए इंटरेस्टेड हो तो। चलो अब अपन बात करते हैं इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो एनमैट का एग्जाम पैटर्न कुछ ऐसा रहता है जिसमें तुम्हें देखने को मिलते हैं 108 क्वेश्चंस। यहाँ पे तुम्हारे 108 क्वेश्चंस टोटल रहते हैं, ठीक है, जिसमें लैंग्वेज के रहते हैं 26, क्वांटिटेटिव के 36 और लॉजिकल रीजनिंग के 36 क्वेश्चन। ये तुम्हारा टाइम दे रखा है, 120 मिनट तुम्हें मिलते हैं, मतलब 2 घंटे का तुम्हारा एग्जाम रहता है, ठीक है। और जो तुम्हारा स्कोर है वो 36 से 360 इस रेंज में वेरी करता है। चलो अब अपन बात कर लेते हैं CMAT एग्जाम के बारे में, ठीक है। CMAT एग्जाम भी बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है मैनेजमेंट की, जो लोग एग्जाम्स दे रहे होते हैं उसमें, ठीक है। तो तुम देख सकते हो यार, यहाँ पे CMAT एग्जाम क्या रहता है, कॉमन मैनेजमेंट एप्टीट्यूड टेस्ट, ये इसका फुल फॉर्म रहता है, ठीक है। और इसका एग्जाम ड्यूरेशन रहता है 3 आवर्स का ये एग्जाम रहता है, ऑनलाइन एग्जाम होता है, साल में एक बार होता है, है ना। इसका भी सिलेबस कुछ ऐसा ही है, quantitative technique, logical reasoning, language and comprehension and general awareness. तो जनरल अवेयरनेस का पार्ट तुमने देखा, इसमें भी इंक्लूड हो चुका है, ठीक है, इसमें भी तुम्हारा जनरल अवेयरनेस आ जाता है।
उसके बाद सौ क्वेश्चंस आएंगे तुम्हारे पास, है ना। अब इसका एग्जाम फॉर्म अगर तुम भरने की सोच रहे हो तो तुम जनरल कैटेगरी में मेल हो तो तुम्हें सोलह सौ रुपये लगेंगे, और तुम जनरल कैटेगरी में फीमेल हो तो तुम्हें हज़ार रुपये का फॉर्म पड़ेगा, ठीक है। अब इसमें number of test city seventy five जगहों पर यह टेस्ट होता है। तो दोस्तों ये अपन ने कैट से शुरू करके सारे के सारे एग्जाम देख लिए। कैट हो गया, जैट हो गया, मैट हो गया, स्नैप हो गया, एनमैट हो गया और सी मैट हो गया। तो अगर तुम भी तैयारी प्लानिंग कर रहे हो कि तुम्हें MBA करना है, आईआईएम से करना है, सिम्बी सिम्बॉयसिस से करना है, नारसी मोनजी से करना है, एक्सेल आर आई से करना है, तो तुम्हारे लिए एक बहुत यूजफुल इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, कि तुम्हें इनके लिए किस तरीके से प्रोसेस फॉलो करना है, इनके एग्जाम के पैटर्न्स क्या रहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये चीज़ तुम्हें समझ आई होगी, ठीक है, और ये तुम्हें हेल्प करेगी, तुम अब अपना MBA अच्छे से कर पाओगे इसको जानने के बाद। तो चलो यार इस वीडियो को इतना ही रखते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जो भी करना चाहते हैं ना दिल खोल के करिए यार, क्योंकि ये जिंदगी ना मिलेगी दोबारा। चलिए बाय।